Hello friends, आज की जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही healthy recipe है। अगर आप डाइट कॉन्शियस हैं, अपना वेट लॉस करना चाहते हैं तो इस रेसिपी को अपनी डाइट में ज़रूर शामिल करें। इसे मैंने बनाया है स्प्राउट्स के साथ। स्प्राउट्स में बहुत सारे प्रोटीन, मिनरल्स और विटामिन्स होते हैं, तो इसे खाना तो अपनी डाइट में शामिल करना तो बहुत ही ज़रूरी है। आप इसे किसी भी वे में खा सकते हैं। तो आज हम बनाएंगे स्प्राउट्स चीला। तो स्प्राउट्स चीला बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक ब्लेंडर जार लिया है। तो जितने भी स्प्राउट्स मैंने बना के रखे हैं उसे इस ब्लेंडर जार में डाल देंगे और साथ में इसके डालेंगे 2 हरी मिर्ची। आप चाहे तो इसमें अदरक का टुकड़ा भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ली है सूजी, ये 3 से 4 चम्मच के करीब सूजी है और उतना ही मैंने यहाँ पे लिया है दही। तो इसको भी सारे ब्लेंडर में डाल देंगे और साथ में डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे मैंने 1 से 1.5 चम्मच के करीब नमक लिया है, क्योंकि ये चम्मच जो है वो छोटे साइज़ का है और इसमें थोड़ा सा पानी मैंने डाल दिया है। और इन सारी चीज़ों को हमें कर लेना है ब्लेंड। तो यहाँ पे देखिए, इसे ब्लेंड करने के बाद इस तरह से ये जो हमारी स्प्राउट्स हैं इसका मिक्सचर जो है रेडी हो गया है। तो इसे निकाल लेंगे एक बॉल के अंदर। तो अब जो बॉल में निकाल लिया है, जो एक्स्ट्रा था उसमें जो जार में लगा था उसमें पानी डाल के इसमें मैंने वापस स्प्राउट्स मिक्सचर में डाल दिया है और एक बार इसे चला लेंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे पानी को। और अब हम इसे रखेंगे कवर करके 5 से 10 मिनट के लिए, क्योंकि इसमें हमने डाली है सूजी तो वो उसमें अच्छे से बाइंड कर लेगी। तो यहाँ पे मैंने 10 मिनट के बाद इस मिक्सचर को खोला है और अब इसमें डाल देंगे लाल मिर्ची का पाउडर और यहाँ पे मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर लिया है, इसे डाल दिया है। और इसमें कोई भी मसाले नहीं डालेंगे और बस इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। और ये हमारा मिक्सचर जो है, चीले का मिक्सचर रेडी हो गया है। तो गैस पे रख देंगे पैन। पैन को मैंने यहाँ पे कर लिया है अच्छे से गर्म और इसे कर लिया है ग्रीस। तो यहाँ पे मैंने ऑलिव ऑयल लगाया है। अब जो हमने बैटर बनाया है उसे अच्छे तरह से इस पैन के अंदर बहुत ही अच्छे से स्प्रेड कर देंगे इक्वली। तो अब इसके ऊपर हम डाल देंगे कुछ वेजेस। यहाँ पे मैंने प्याज टमाटर का यूज़ किया है, आप अपने मनपसंद सब्जियाँ भी डाल सकते हैं, शिमला मिर्च डाल सकते हैं, पत्ता गोभी डाल सकते हैं, गाजर को ग्रेट करके डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, उसे डाल दिया है।
प्याज टमाटर के साथ और इन्हें अच्छे से थोड़ा हल्के हल्के से प्रेस करना है ताकि सब्जियां ऊपर ऊपर ना रहें, जब हम पलटे तो साथ में चिपकी रहें। तो पकने के बाद इसे इस तरह से पलट लिया है और दूसरी तरफ भी हमें थोड़ा सा इसे प्रेस कर देना है और पकाना है 2 से 3 मिनट के लिए। लो फ्लेम पर ही इसे बस हमें पकाना है। तो ये हमारा जो चीला बनकर तैयार हो गया है। तो बहुत ही healthy recipe है ये। स्प्राउट्स बनाना भी बहुत ही आसान है। अगर आप बनाना चाहते हैं, आपको सीखना चाहते हैं मेरे से किस तरह से मैंने बनाए हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करें और मैं आपको नेक्स्ट रेसिपी में बता दूंगी किस तरह से मैंने स्प्राउट्स को बनाया है। और इसी तरह से हम बाकी के जो है चीला को भी बना लेंगे। तो इसे आप अपनी मनपसंद चटनी के साथ ले सकते हैं। वेट लॉस में बहुत ही हेल्प करते हैं। तो वीकली एक बार तो हमें इस तरह डाइट हमें अपने ब्रेकफास्ट में लेनी चाहिए। तो ये देखिए इस तरह से चीला बनकर तैयार है। तो होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आई इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को कर लें सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी पे, तब तक के लिए बाय बाय।